Singh rashi 2022 June का महीना कैसा जाएगा। तो आइए जानते हैं जितने भी लियोज हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सिंह राशि के जातक जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ये प्रेडिक्शन उनके लिए है। लेकिन इससे पूर्व भी विदित करा देना चाहती हूँ अपने दर्शकों को, मेरे पुराने दर्शक तो जानते ही हैं, जो नए दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं उन्हें भी बता देना चाहते हैं कि हम जो प्रेडिक्शंस लेते हैं वो सनातन धर्म के हिसाब से लेते हैं, चंद्र राशि के हिसाब से लेते हैं, यानी कि आपके हॉरोस्कोप के हिसाब से जो आपकी राशि निकल कर आती है प्रेडिक्शन, उसके हिसाब से। इसको सन साइन से आपने कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक। आइए जानते हैं सिंह राशि वाले जातकों के लिए महीना किस प्रकार व्यतीत होगा। तो ट्रैवलिंग के मेजर योग बने हुए हैं, बिजनेस को लेके या जॉब को लेके कोई ऑफिशियल ट्रिप आपकी लग सकती है, देश विदेश की यात्रा हो सकती है, इंटरस्टेट ट्रैवल कर सकते हैं और उसमें आपको काफी फायदे होते नजर आते हैं। अगर आप बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से किसी विदेश यात्रा पे जा रहे हो तो वहां आपको फायदा होगा, और ऑफिशियल ट्रिप है तो तब भी आपको फायदा होगा, ऑफिस के थ्रू जा रहे हैं तो भी आपको फायदा होगा। फैमिली के साथ भी घूमने के चांसेस बन सकते हैं कि आप अपने मित्रों के साथ या अपने घर वालों के साथ कहीं घूमने जाएं, अच्छा समय व्यतीत होगा। कोई गुड न्यूज आपके द्वार पे आ रही है इस महीने, खटखटा के खुद अंदर आएगी और आपके जीवन को खुशियों से भर देगी। आपके जीवन में एक वो मेजर गुड न्यूज शायद जिसके लिए आप जो बहुत समय से इंतजार कर रहे थे, इस महीने आपके हाथ में होगी। तो उसके लिए पहले से ही बहुत बहुत कंग्रेचुलेशंस। मैं ये तो आपको विशेष रूप से नहीं बता सकती कि वो खुशखबरी क्या होगी या किस क्षेत्र की होगी, लेकिन ये अवश्य है कि आपके लिए वो खुशी का स्रोत होगी। आप उस खुशी का बहुत समय से इंतजार कर रहे हैं, चाहे वो फाइनेंशियल गेन्स हो, चाहे वो रिलेशनशिप हो, चाहे वो विवाह हो, चाहे वो कुछ भी हो, ठीक है। It will be very blissful for you और इसके लिए मुझे हृदय से बहुत बहुत प्रसन्नता है आप लोगों के लिए। एक खास बात जो मैं आपसे कहना चाहती हूँ, मैं ये कहना चाहती हूँ कि यदि आप कोई वाहन लेने की सोच रहे हैं तो इस महीने आप वाहन ले सकते हैं। आप कोई वाहन बेचने की सोच रहे हैं तो इस महीने आप वो कर सकते हैं। वो सब आपके लिए सुखदायी होगा। वाहन सुख आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा इस महीने। अगर आप किसी न्यू व्हीकल को परचेज करना चाहते हैं तो this is a very blissful month for that, you can do that. And ऐसा कुछ नहीं है जो खास मुझे आपको बताना है। थोड़ा ऐसा जरूर अवश्य लगता है कि आप यात्राओं में थोड़ा व्यस्त रहेंगे इस महीने, और हो सकता है कि वो इंटरस्टेट हो, हो सकता है कि कार्य के क्षेत्र में ही बहुत इधर उधर जाना पड़ जाए आसपास ही, और फॉरेन ट्रिप्स भी आपकी लगे। तो ये सारा ही ओवरऑल अगर मैं निचोड़ देखूं तो सिंह राशि वालों के लिए महीना बहुत बहुत ब्लिसफुल है। हर जगह से गुड न्यूज के चांसेस बने हुए हैं और किसी विशेष गुड न्यूज की यदि आप बहुत समय से प्रतीक्षा कर रहे थे तो अकस्मात आपके पास वो गुड न्यूज खुद ही चलकर आ जाएगी। तो ये बहुत ही सुखद होता है जब अनएक्सपेक्टेडली कोई चीज हमारे पास खुद चलकर आ जाती है, चाहे वो किसी भी तरीके का प्रॉफिट हो, गेन हो, चाहे रिलेशनशिप हो, तो हमें बहुत बहुत प्रसन्नता होती है। तो प्लीज़ अपने इष्ट को मत भूलिएगा, क्योंकि जो भी हैप्पीनेस हमारे जीवन में आती है हमारे इष्ट की वजह से आती है, और जो दुख हम झेलते हैं वो दुख बहुत कम होते हैं हमारे इष्ट की वजह से। जो लोग ऐसी मानसिक स्थिति रखते हैं कि भगवान ने हमें दुख क्यों दिया, तो मैं उन्हें विदित करा देना चाहती हूँ कि कभी भगवान दुख देते नहीं है। दुख से वस्तुतः हमारी रक्षा अवश्य करते हैं, क्योंकि सुख दुख हमारे कर्मों पे आधारित है। प्रभु नहीं कर रहे कुछ, आप ही के तो किए कर्म है, चाहे वो पूर्व जन्म के हो चाहे वो इस जन्म के हो। एंड अवश्यमेव भुक्तव्यम कृतम शुभम अशुभम च, आपको अवश्य ही भोगना पड़ता है शुभ और अशुभ जो भी आपने अपने कर्मों में किया है वो। तो ये एक नीति है और ये सबके साथ सम रूप से चलती है, आधारित है ये प्रभु के उन नियमों पर जो उन्होंने बनाया है। पर कर्म तो हम ही करते हैं ना, तो प्रभु हमें दुख कैसे दे सकते हैं? हाँ, जिस प्रकार बरसात में हम छाता लेके निकलते हैं तो गीले तब भी होते हैं लेकिन पूर्ण रूप से नहीं भीगते, उसी प्रकार जब हम प्रभु के छत्र छाया में होते हैं तो हमारे वो बुरे कर्म जिनकी वजह से हम दुख भोग रहे हैं, प्रभु हम पर ऐसा सुख का छाता करते हैं कि वो दुख कम हो जाते हैं। तो उस समय ये याद रखिए कि आपकी कृपा से अभी भी हमें कम ही दुख मिल रहे हैं, यदि वो भी आपके शीश पे हाथ ना रखें तो सोचिए कितना गाढ़ दुख होगा। इसलिए प्रभु की वजह से तो वस्तुतः हमेशा ही प्रसन्नता ही प्रसन्नता होती है, और उसके लिए ग्रैटिट्यूड की फीलिंग हमेशा रखें। अपने गुरुजनों को धन्यवाद दें, अपने इष्ट को, अपने माता पिता को धन्यवाद दें जिनके आशीर्वाद की वजह से आप आज यहाँ तक पहुंचे हैं। आपकी बहनें, आपकी डॉटर्स जो लक्ष्मी स्वरूपिणी होती हैं, उनको हमेशा प्रणाम करें। उनके प्रेम से, उनकी मंगल कामनाओं से आप आज यहाँ तक पहुंचे हैं, है ना। तो भाइयों को याद रखें, सबको सबको ग्रैटिट्यूड देना है आपने। ये महीना आपके लिए बहुत मंगलमय है। बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से स्पेसिफिकली अगर आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट के एरिया में काम कर रहे हैं तो ये महीना आपके लिए बहुत ही फ्रूटफुल है। कुछ बहुत ही सुंदर घटित हो सकता है इस महीने, ठीक। तो अब हम आ जाते हैं हेल्थ पे। तो हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से मैं देखती हूँ कि ऐसी कोई हेल्थ की प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन पानी की वजह से छोटे मोटे पेट में दर्द या पेट खराब हो जाना, ये सब हो सकता है। तो प्लीज आप अपने पानी के इंटेक को अच्छा रखिए। पानी आपने अच्छा पीना है, ये नहीं भूलना काम करते करते कि हमें पानी भी पीना है। कभी कभी हम इतना काम करने लगते हैं हम कि पानी पीना भूल जाते हैं। और पानी घर से ही बॉटल लेके जाइए या सील्ड बॉटल कहीं से खरीदिए। जूसेस बाहर के ना पी के घर के जूसेस पीजिए, और गर्म पदार्थों का सेवन जिनकी सीरत गर्म हो, पेट में अग्नि उत्पन्न करे, उस तरीके की चीजों का उपयोग ना करें इस महीने। अपने पेट को ठंडा रखिए, ठीक। अब हम आ जाते हैं लकी कलर लकी नंबर पे। तो लकी कलर आपके लिए निकल कर आ रहा है yellow and sea green. Lucky number आपके लिए निकल कर आ रहा है टू। तो इन सभी बातों का प्रयोग करें और ऑलरेडी अपने इतने सुखद महीने को और सुखद व्यतीत कर लें। धन्यवाद।